अब लौट आइए बिहार में, ये कहना राज्य सरकार का है। जो भी लोग कहते हैं कि बिहार में सब कुछ तो है, बस रोजगार को छोड़कर, तो अब ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा। बिहार से दूर जाकर कमाने और खाने वालों के लिए खुशखबरी है जो खुद Nitish Kumar ने दी है। अब आपको अपने घर, परिवार और राज्य से दूर किसी और शहर में जाकर पलायन करने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है। वैसे सभी लोगों को अब बुलावा भेजा जा रहा है ताकि वो अपने शहर में काम करें और अपने राज्य को आगे बढ़ाएं, जिसको लेकर सीएम Nitish Kumar ने आज एक नई शुरुआत की है, जिससे बिहार के हर एक नागरिकों को काफी ज्यादा फायदा और खुशी भी होगी। बाकी अब नमस्कार, आप Janta Junction देख रहे हैं और मैं आपके साथ वंदना। बिहार में रोजगार की कमी है ये तो सब जानते हैं, लेकिन धीरे-धीरे सरकार अब इस कमी पर भी ध्यान दे रही है। बिहार सरकार अब चाहती है कि रोजगार के लिए राज्य से जो भी लोग बाहर जाते हैं वो अब अपने राज्य वापस आ जाए। काम छोटा हो या बड़ा, अपने राज्य में ही करें, जिसके लिए सड़क और बिजली के बाद बिहार में इंडस्ट्री पर भी फोकस किया जा रहा है। और अब उसी कड़ी में एक नई टेक्सटाइल और लेदर पॉलिसी को आज मुख्यमंत्री Nitish Kumar लॉन्च करेंगे, जिसके तहत राज्य में उद्योग लगाने वालों को कई तरह की छूट देने की बात भी कही गई है। सरकार का लक्ष्य है कि आने वाले समय में बिहार को देश का सबसे बड़ा लेदर और टेक्सटाइल का हब बनाया जाए। जी हां, आपको बता दें, उद्योग मंत्री शाहनवाज हुसैन ने कहा है कि टेक्सटाइल और लेदर उद्योग के लिए बिहार सबसे बेहतर डेस्टिनेशन है और बिहार देश का बड़ा टेक्सटाइल हब भी बनेगा, इसका भी दावा किया जा रहा है। बांग्लादेश और वियतनाम को अगर टेक्सटाइल प्रक्षेत्र में देश को कड़ी टक्कर देना है तो बिहार ही वो हो सकता है। इतना ही नहीं बल्कि शाहनवाज हुसैन ने इस कार्यक्रम में एक खास नारा भी दिया है। उन्होंने जो लोग पलायन कर बाहर किसी और राज्य में काम करने जाते हैं उन पर प्रहार करते हुए कहा है कि अब बिहार तेजी से विकास कर रहा है, इसीलिए अब लौट के आइए बिहार में। बिहार जल्द ही रोजगार का हब बनने वाला है, जिससे यहाँ के लोग अब यहीं पर काम कर सकेंगे और उनको कहीं पलायन नहीं करना पड़ेगा। इस नई टेक्सटाइल और लेदर पॉलिसी के तहत राज्य में टेक्सटाइल और लेदर उद्योग को बढ़ावा मिलेगा, जिसके लिए देश की सबसे बेहतर पॉलिसी तैयार की गई है बिहार में। इस पॉलिसी के तहत कोई, कई अहम आर्थिक सहायता प्रदान की जाएगी, जिसमें पूंजीगत अनुदान, रोजगार अनुदान, विद्युत अनुदान, फ्रेंच अनुदान, पेटेंट अनुदान समेत कई तरह की इंसेंटिव्स का प्रावधान किया गया है, जिसमें देश भर के टेक्सटाइल और लेदर उद्योग से जुड़ी कारोबारियों, उद्योगपतियों को बिहार में उद्योग लगाने के लिए प्रोत्साहन मिलेगा और बिहार देश का टेक्सटाइल का लेदर उद्योगों का हब बन जाएगा। मुख्यमंत्री ने बंद चीनी मिलों की जमीन समेत 2800 एकड़ जमीन उद्योग विभाग को दी है। ऐसे में जो कंपनियां बिहार में इन्वेस्ट करेंगी उन्हें पूर्वोत्तर राज्यों समेत नेपाल, भूटान जैसे कई पड़ोसी देशों की करीब चौवन करोड़ की आबादी का बड़ा बाजार मिलने वाला है, जिससे उनको भी कई ज्यादा फायदा होगा। बता दें, इसके पहले भी बिहार के उद्योग मंत्री शाहनवाज हुसैन ने कहा था कि बिहार में इंडस्ट्रीज को बढ़ावा देने के लिए राज्य सरकार बिहार इन्वेस्टर्स मीट का आयोजन कर रही है और ये एक तो प्रधानमंत्री और बिहार के मुख्यमंत्री Nitish Kumar के सपने को पूरा करने के लिए किया जा रहा है, क्योंकि ये लोग चाहते हैं कि बिहार अपनी पहचान औद्योगिक क्षेत्र में बनाए ताकि लोग भी बिहार से बाहर नहीं बल्कि यहीं पर रहकर रोजगार पाए। जिस तरीके से बिहार में बीते दिनों भी उद्योग की स्थापना को आसान करने के लिए सिंगल विंडो नीति बनाकर सहूलियत दी जा रही है, जिसके तहत पटना में आईटी पार्क तो गया में विनिर्माण क्लस्टर बनाए गए हैं, तो वहीं मुजफ्फरपुर में फूड पार्क, बेगूसराय में बिजली क्लस्टर जैसे औद्योगिक पार्क बनाकर और वहां जरूरी सुविधाएं उपलब्ध कराई गई हैं। इसके अलावा सभी नए और पुराने उद्योगों को भी सरकार सुविधाएं और सहारा देने के राह पर अब चल पड़ी है। ऐसे में एक के बाद एक उद्योगों को और रोजगार को लेकर बिहार वासियों को सरकार खुशखबरी दे रही है। अब आप बिहार सरकार के इस सराहनीय कदम को लेकर क्या कुछ अपनी प्रतिक्रिया देना चाहते हैं, कमेंट करके जरूर बताएं और साथ ही वीडियो को साझा भी करें और साथ ही देखते रहे Janta Junction. कैमरे के पीछे ओम प्रकाश थे। धन्यवाद।